नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Fashion में। इस वीडियो में हम इस ये कट पॉकेट पैंट की बनाएंगे और आपको बताएं किस तरीके से आप बना सकते हैं। देखिए नया लुक है back pocket का और इस तरीके से आप कोई भी डिज़ाइन में बना सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम ये पॉकेट आपको कट पॉकेट बना के दिखाएंगे बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से। इसके लिए आपको पेस्टिंग ले लेनी है। यहाँ पर देखिए डेढ़ इंच में एक सौ कम हमने पेस्टिंग ली है और फाड़ लिए सीधी। ओके, तो यहाँ पर एक हम निशान लगाएंगे। जितनी हमको पॉकेट चाहिए सबसे पहले उतना हमको एक निशान लगा लेना है, जस्ट सीधा लाइनिंग कर लेते हैं। अब देखिए उसके बाद इसकी जो पॉकेट की लंबाई है वो हमको चाहिए सवा पाँच इंच। आपको जितनी भी चाहिए हो पैंट के अकॉर्डिंग उतनी आपको रखना है। तो सवा पाँच इंच की हम पॉकेट का मुंह बनाएंगे तो सवा पाँच इंच का हमको निशान लगा लेना है और सीधी लाइनिंग कर लेना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब हमको पॉकेट की जो साइड है उसको ध्यान रखना होता है। देखिए पॉकेट की जो साइड जिधर हम निशान लगा रहे हैं उधर साइड में ही आपको लगाना है, क्योंकि हमको जो पुट्ठे तरफ है उधर साइड में चौड़ा हिस्सा चाहिए, तो हमको इधर साइड में जो है वो आधा इंच में एक सूत कम निशान लगाना है और इस तरीके से क्रॉसिंग का निशान लगा देना है। और हम सीधी लाइनिंग कर देंगे। तो ये तो हमारी पॉकेट का निशान लग गया। उसके बाद हमको इसमें थोड़ी सी पेस्टिंग और एक्स्ट्रा चाहिए होती है दोनों तरफ मार्जिन के लिए, तो उसके लिए हमको थोड़ी सी पेस्टिंग छोड़ देना है, ये जैसे कि हमने छोड़ दी, और बाकी आपको ये काट लेना है। तो ये काम कंप्लीट हो गया। इसमें आप कुटके लगा लें दोनों तरफ चाहें तो। अब हम इसको चिपकाते हैं। तो देखिए इस तरीके से आपको चिपकाना है कपड़े पे। इस तरीके से चिपकाने के बाद अगर आप चाहते हैं आपकी उसमें फिनिशिंग अच्छी आए तो आपको जो है इसको क्या काम करना है, इसको इस तरीके से हम इसको जड़ से बिल्कुल काट देंगे, मार्जिन को नहीं रखना है इसमें, इस चीज़ का ध्यान रखना है क्योंकि पैटर्न की तरह हम इस पेस्टिंग को इस्तेमाल करेंगे। तो इतना काम हो कंप्लीट हो गया। इसको हमको फोल्ड कर लेना है एक बार, और फोल्ड करने के बाद प्रेस लगा देंगे। प्रेस लगाने के बाद एक बार और हमको एक्स्ट्रा फोल्ड करना है इस तरीके से, और इसके ऊपर भी हम प्रेस लगा देंगे। अगर आपकी पैंट में कपड़े में चमक आती है तो आप उल्टी तरफ से प्रेस लगाएं।
तो ये हमारी वॉलेट जो है क्रॉस वॉलेट तैयार हो गई। अब उसके बाद हम पॉकेट का निशान लगा लेते हैं। तो बी सेंटर डांट है, यहाँ से ढाई इंच एक सूत एक साइड में, ढाई इंच एक सूत एक साइड में। इससे क्या होगा, सवा पाँच इंच हमारा निशान लग जाएगा चाक से, और ऊपर से हम तीन इंच छोड़ देंगे। डांट भी आपको उसी हिसाब से डालना है। उसके बाद जो है हम कपड़ा लेंगे अस्तर पॉकेट का अंदर का, तो ये हमने ले लिया, जैसे कि साढ़े सात इंच चौड़ा है और सत्रह इंच लंबा है। बी सेंटर का इसका एक कुटका लगाना है और इस कुटके को डांट के ऊपर रखना है निशान से आधा इंच ऊपर को इस तरीके से रखने के बाद हमको एक सिलाई लगा देना है इसमें, ताकि ये कपड़ा जो नीचे का वो खसके नहीं, इधर उधर अटैच रहे। तो इस तरीके से आपको निशान मतलब लगा लेना है सिलाई। अब देखिए, अब हमको सिंपल सा इसको रखना है। ये जो सिलाई लगी है इसे हम थोड़ा सा ऊपर बढ़ा के हम इसको रखेंगे। और देखिए ये निशान जो लगे हैं यहाँ पर ही हमारी आई है पॉकेट। अब हमको यहाँ पर टाँकी लगा के इस तरीके से क्रॉस में सिलाई लगाना है। देखिए कहाँ पर सिलाई लगा रहा है, यहीं पर से आपको सिलाई लगाना है और टाँकी लगा देना है। उसके बाद हम इसको मोड़ के, ये हिस्सा बिल्कुल सीधा रहना चाहिए आपका, क्रॉस नहीं होना चाहिए। और इधर साइड में भी हमको मोड़ के ये देखिए अंदर को थोड़ा सा हिस्सा रहेगा ये, तो ऐसा ही आपको निशान लगा लेना सीधा। और ये ऊपर का जो है कपड़ा इसको हमको ले लेना है चौड़ा सा, इस कपड़े को हमको अंदर रखना है इसके। और ये जो पेस्टिंग है हमको नापना तो है नहीं, पेस्टिंग कटी हुई है, बस इतना ही हमको सिलाई लगाना है। बस साइडें आपकी दोनों बराबर रहना चाहिए। इसमें टाँकी लगाना है और सिंपल सा सीधी सिलाई लगा देना है पेस्टिंग के कगर में। तो इसको मोड़ के इस चीज़ का ध्यान रखना, सीधी रहना चाहिए ये चीज़। तो यहाँ तक ही हमने इसको लगाया, देखिए ये सीधा बिल्कुल है। अब हमको इसको काट देना है सिंपल सा। काटने के बाद ये बी सेम में यहाँ पर किनारे पे बिल्कुल कटेगा सिलाई की जड़ तक। और दूसरी साइड में भी बी सेम में कटेगा।
अब देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए, इसको हमको इस तरीके से फोल्ड करना है। ये फोल्ड हो गया, इसके बाद एक बार और हमको फोल्ड करना है, इसीलिए हमने टूट बनाई थी। इसके बाद इसको पलटना है। पलटने के बाद ये जैसे कि चिरमा है, यहाँ पर ऐसे ही रहेगा ये मार्जिन। और इस तरीके से रखने के बाद इसको पल्ले को हल्का सा खींचेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। जो हमारी सिलाई लगी है इसके ऊपर ही हमको दूसरी सिलाई एक लगा देना है। तो ये हमारी बालेट जो है वो बन के रेडी हो गई है। अब हमको सिंपल सा इसको पलट लेना है, दोनों हिस्सों को अंदर कर देना है। और देखिए दोनों साइड हमको अंदर कर देना है अच्छे से। ये वाला हिस्सा भी हमको निकाल देना है। अब यहाँ पर ये जो टाँकी है, हमको यहाँ पर टाँकी लगाना है। तो ये मार्जिन हमको ऐसे करके रखना, पलटना है और यहाँ पर ऐसे रखना है। इसको हमको ऐसे रखना है, ऊपर हल्का सा खींचना है और इसको रख लेना है। ये देखिए पॉकेट इस तरीके से आएगी। अब ऊपर साइड में देख के हमको अच्छे से टाँकी लगा लेना है। तो इसको हल्का सा खींचेंगे, ये देखिए ऊपर का हिस्सा, और यहाँ पर टाँकी लगा देंगे मजबूती से। मजबूत टाँकी लगाना क्योंकि अंदर से लगेगी ये, ऊपर से तो टाँकी लगेगी नहीं। चाहे तो आप ऊपर से भी टाँकी लगा सकते हैं, सिलाई से आपकी मर्जी है। तो ये ये हो गई। अब दूसरी साइड भी हमको ऐसे ही टाँकी लगा लेना है। तो अभी देखिए इसमें प्रेस लगेगी क्योंकि सिलाई तो ऊपर लगेगी नहीं। चाहे तो आप सिलाई भी लगा सकते हैं, आपकी अगर इच्छा हो सिलाई लगाने की तो सिलाई लगा सकते हैं, वैसे कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी एक बार और भी इसके ऊपर टाँकी लगाई लगाई लग, मतलब लगेगी। बाकी इसका जो कपड़ा है काट देना है। तो ये हमारी देखिए बॉलेट बन गई। इसको हटाना है और जो नीचे वाला जो बॉलेट वाला हिस्सा है ये कपड़ा इसको फोल्ड करके यहाँ पर अटैच कर देना है। तो ये काम कंप्लीट हो गया। उसके बाद इसको अस्तर को ऐसे पलट के रखना है।
और रखने के बाद अब देखिए अंदर से एक बार और टाँकी लगेगी। वैसे हम ऊपर से सिलाई लगाते हैं लेकिन इसमें अंदर से लगेगी। तो अब हमको जो देखिए ऊपर वाले जो कपड़ा है उसको यहाँ पर इधर साइड में सिलाई लगा देना है। और इसको जो है हम फोल्ड कर देंगे। अगर ये ज़्यादा लगे आपको कपड़ा तो आप इसको छांट सकते हैं थोड़ा सा। तो अभी देखिए इस पर एक और सिलाई लगेगी, अभी मैं आपको दिखाऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। इधर साइड भी हिस्सा ऐसे ही फोल्ड कर लेना है। और इसको हमको एक्स्ट्रा जो कपड़ा है फालतू इसको हमको काट देना है। अब देखिए ऊपर जब सिलाई लगाएंगे और तो इसको देखिए यहाँ पर ये ऐसे है, थोड़ा सा दिख रहा है ना बीच में गैप, तो हमको क्या काम करना है, बस बालिट ना दबे इसका ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमको थोड़ी सी सिलाई अंदर को लगा देना है, इससे हमारी बिल्कुल कगर में रहेगी बालिट के। तो ये देखिए इतनी अंदर को सिलाई लग गई। अब हमारा ये बिल्कुल बालिट और वो बिल्कुल चपकी रहेगी, फैलेगी नहीं एक दूसरे, मतलब फैलेगी नहीं बिल्कुल भी। और अब लगा देना है हमको सिलाई, और उसके बाद अब हम लगा देते हैं इस पर प्रेस।
तो प्रेस लगाने के बाद देखिए फाइनल लुक इस तरीके से आया है। तो देखने में कितनी बेहतरीन पॉकेट लग रही है। तो इसमें आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। दोस्तों ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन आल को ज़रूर प्रेस कर लें। और किसी पर वीडियो चाहिए तो दोस्तों कमेंट ज़रूर करें। और बैक साइड में देखिए इस तरीके से है अस्तर। तो ये वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर बेल आइकन आल पे जरूर क्लिक कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।